एसिड्स की तरह ही हमारे पास स्ट्रॉन्ग बेस और वीक बेस अवेलेबल होते हैं, जो किस चीज़ पे डिपेंड करेंगे कि कितने hydroxide ion as a product बनकर आए। तो सेम एज एसिड्स, जैसा एसिड्स में होता था कि जितने ज़्यादा हाइड्रोजन आयन्स होंगे उतना ही वो एक स्ट्रॉन्ग एसिड होगा। सेम बेस में होता है, जितने ज़्यादा हाइड्रोक्साइड आयन होंगे उतना ही वो एक स्ट्रॉन्ग बेस होगा, और जितने कम हाइड्रोक्साइड आयन होंगे उतना ही वो एक कम या वीक बेस होगा। और हाइड्रोक्साइड आयन्स कब आते हैं? जब हम एक बेस को वाटर में डिसॉल्व करवाते हैं।